आज बात करने जा रहे हैं New Zealand के बारे में। बहुत सारे सवाल स्टूडेंट्स के हमारे पास आ रहे हैं कि मास्टर प्रोग्राम्स के बारे में ज़रूर बताइए, Green List में कौन-कौन से कोर्सेज हैं और फ्यूचर भी हम ज़रूर जानना चाहेंगे कौन से कोर्स के साथ आगे बढ़ें तो हमारा फ्यूचर काफ़ी अच्छा दिखने वाला है New Zealand में। सो इन तमाम पॉइंट्स पर आज हम बात करने जा रहे हैं। बहुत ही स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ हरजोत कौर और आपके साथ ये सभी पॉइंट्स पर क्लैरिटी और फुल इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। नेविगेटर्स ओवरसीज से visa expert Mrs Veena Goyal ma'am हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम, नमस्कार।
नमस्कार।
तो मैम बात कर रहे हैं New Zealand की, तो मास्टर्स प्रोग्राम के लिए बहुत सारे सवाल तो हैं ही, Green List पर स्टूडेंट्स बहुत फोकस कर रहे हैं, जानना चाहते हैं कौन-कौन से कोर्सेज उसमें हैं, किस फील्ड के स्टूडेंट्स के लिए New Zealand में आगे बढ़ना काफ़ी बेनिफिशियल रह सकता है, कौन-कौन से वो प्रोग्राम्स हैं। मैम ज़रूर इन्हीं से शुरुआत करना चाहूँगी।
हरजोत, मेरे ख्याल New Zealand में ना इस टाइम इंजीनियर्स की बहुत कमी है।
ओके।
आप देखोगे अगर Green List, उसमें हर किस्म का इंजीनियर मिल जाएगा आपको, civil engineer, electrical engineer, mechanical engineer, है ना, आपको इतने इंजीनियरिंग के प्रोग्राम मिलेंगे। तो जो भी स्टूडेंट है, चाहे वो प्लस टू वाले हैं या ग्रेजुएशन वाले हैं, अगर वो Degree कोर्स लेते हैं, नॉन मेडिकल वाले बच्चे हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा चॉइस है। अब उसमें क्या है, अगर बच्चे ने डिप्लोमा किया, वन ईयर का किया तो उसको वन ईयर का जॉब सर्च वीज़ा है, टू ईयर का डिप्लोमा ले रहा है तो टू ईयर का जॉब सर्च वीज़ा है। लेकिन there are few colleges or universities which are giving you, अगर आपने प्लस टू किया है तो वो आपको तीन साल की Degree दे रहे हैं ग्रेजुएशन की, तो आप उसको ऑप्ट कर सकते हैं। तो आपका अदरवाइज़ बहुत सारे New Zealand में मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ में फोर इयर्स किया, वो बच्चे को थोड़ा सा एक लगता है कि टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन रैंकिंग बहुत अच्छी है यूनिवर्सिटीज़ की।
जी।
लेकिन अगर हम कहें कि कास्ट इफ़ेक्टिव है, तो कास्ट इफ़ेक्टिव जो मास्टर्स के प्रोग्राम है वो बहुत कास्ट इफ़ेक्टिव है, क्योंकि ग्रेजुएशन वाला बच्चा एक मेच्योर्ड स्टूडेंट है, जो कि हर प्रोग्राम में हम बात करते हैं, राइट।
बिल्कुल।
तो आप अगर इंजीनियरिंग के किसी भी उससे हैं और आप अगर आगे मास्टर्स लेना चाहते हैं या मास्टर्स कोई भी किस्म के आप लेना चाहते हैं, मास्टर्स वाले को ऐसा नहीं है कि वन ईयर के साथ वन ईयर का, मास्टर्स बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ने 1.5 ईयर की बनाई हुई है, प्रोग्राम डिज़ाइन ही ऐसा हुआ हुआ है, और उसके साथ थ्री ईयर का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट है।
हम्म।
उसमें आप अपनी फैमिली को भी साथ लेके जा सकते हो, बच्चे को भी साथ लेके जा सकते हो, और प्रोग्राम ड्यूरेशन कम है। लेकिन आइल्ट्स रिक्वायरमेंट मास्टर्स के लिए आपके 6.5 not less than six band है। अब हम एक्सपेंसेस, लिविंग एक्सपेंसेस की अगर बात करें तो New Zealand में ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर जो आपको लिविंग एक्सपेंसेस शो करने हैं एंड बाकी वन ईयर या वन पॉइंट फाइव ईयर की जो भी फीस है वो शो करनी है।
जी।
न्यूजीलैंड में वन ईयर के जो आपने शो करने हैं फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स, वो सिक्स मंथ ओल्ड या टोटल एजुकेशन लोन कर सकते हो। लेकिन अगर छः महीने का कोर्स नेक्स्ट बच गया है उसका फ्रेश फंड भी आप शो कर सकते हो। तो it's very easy. New Zealand में जो आपको, क्योंकि क्राइम फ्री कंट्री है, मैं काफ़ी टाइम न्यूजीलैंड रही हूँ और मेरे को सच में बहुत सुंदर लगता है।
जी।
ये हर बंदे का अपना एक्सपीरियंस है, हर कैंडिडेट का, हर बच्चे का अपना एक्सपीरियंस है, बट कंट्री बहुत सुंदर है। बच्चे जाते हैं, जाके फैमिली भी जा रही है, थ्री ईयर का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट भी है। और न्यूजीलैंड की सबसे अच्छी पॉइंट क्या है, जो फीस है वो आपने वीज़ा के बाद देनी है। मतलब आपने जो भी फीस देनी है मेन वीज़ा अप्रूवल के बाद देनी है।
जी।
जब वीज़ा ऑफिसर ने कह दिया your file is okay, now go ahead with the fee payment, means अब आप अपनी यूनिवर्सिटी या कॉलेज को फीस पे करो और आप अपनी पासपोर्ट पे स्टैंप लगवाओ। तो है ना इजी प्रोसेस कि आपका कोई लॉस नहीं, जो पैकेज पैकेज चल रहा है हर जगह का, तो न्यूजीलैंड ने तो आपको वैसे ही पैकेज दे रखा है कि वो फीस ही वीज़ा के बाद ले रहे हैं, खाली financial document six month old दिखाने हैं, जो कि अक्सर मैंने देखा चाहे आपका ऑस्ट्रेलिया का रिजेक्शन चाहे कनाडा का, आप न्यूजीलैंड फाइल लगा सकते हैं, क्योंकि उन लोगों को उस चीज़ से कोई ऑब्जेक्शन नहीं है कि आपको जो है कोई कंट्री का ऑब्जेक्शन भी है।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। जी, अ, तो मैम ये स्टडी के बाद जो PR की हम बात करते हैं, ये पॉइंट्स जो लगते हैं मास्टर्स के कितने पॉइंट्स रहते हैं या फिर किस तरह से सिलेक्टिव कुछ कोर्सेज बेनिफिशियल रहते हैं PR के लिए?
जैसे Green List है तो वो तो अब न्यूजीलैंड को कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप उनकी कंट्री में जाके PR लेते हो, बाकी कंट्री में आप लिखते हो कि I want to come back क्योंकि उनको दिक्कत है बच्चा पढ़ के वहाँ सेटल ना हो जाए, लेकिन न्यूजीलैंड एक्सेप्ट कर रहा है, तो आप Green List का कोई मर्जी कोर्स ले लो, या अगर कोर्स आपका Green List में नहीं है लेकिन आप अगर खुद सर्च करते हो, गूगल सर्च करो, आप देखो जिस जॉब की सबसे ज़्यादा वहाँ रिक्वायरमेंट है, that means उनके पास तो मैन पावर शॉर्टेज है इस टाइम, बंदे वैसे ही बुला रहे हैं, तो आप उसका अगर सर्च करते हो और आपको वहाँ पे जॉब मिल जाती है कोर्स कंप्लीट होते ही, तो आप तो वहाँ पे वैसे ही एलिजिबल हो PR के।
जी। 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 जी।
तो आप इतना मत्था मत मारो कि Green List में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, बेसिकली आपकी जॉब अवेलेबिलिटी पे बात।
जी। जी, बिल्कुल, तो मैं ज़रूर कहना चाहूँगी सभी से कि अगर आप न्यूज़ीलैंड के बारे में सोच रहे हैं तो ये ख़ास पॉइंट्स आपको ज़रूर अपने ध्यान में रखने चाहिए, चाहे कि आप मास्टर्स के लिए जा रहे हैं। आज हमने चाहे बात मास्टर्स की की है, लेकिन ओवरऑल सभी स्टूडेंट्स को कहना चाहेंगे, चाहे जो प्लस टू के बाद भी जाना चाहते हैं, तो इन कई सारी बातें होते हैं जिनको आप ध्यान रखिए। और हर बार मैं ये ज़रूर कहती हूँ कि किसी भी कंट्री आप जाओ, वहाँ की ऑफिशियल वेबसाइट में भी आप ज़रूर सभी चीज़ों पर गौर कीजिए।
आप अगर गूगल सर्च करोगे तो आपको Green List भी मिल जाएगी, आपको जॉब क्राइटेरिया भी मिल जाएगा कि कौन सी जॉब में आपको जॉब, सॉरी कौन से कोर्स के बाद आपको जॉब अवेलेबिलिटी ज़्यादा है, तो आपकी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट भी मिल जाती हैं।
जी। जी।
और यहाँ कोई पैकेज की ज़रूरत नहीं है क्योंकि New Zealand embassy, New Zealand government आपको फ़ीस ही वीज़ा के बाद ले रहे हैं। ये सबसे सुंदर पॉइंट है किसी भी कंट्री के वीज़ा के लिए।
बिल्कुल, क्योंकि सबसे ज़्यादा डाउट या डर पेरेंट्स को या स्टूडेंट्स को यही रहता है कि अगर हमारी रिफ्यूज़ल आ गई तो हमारी फ़ीस रिफ़ंड होगी, टाइमली होगी, कैसे होगी। तो यहाँ पर सारा प्रोसीजर ही जो हम फ़ीस का कहें, वीज़ा लगने के बाद आप आपने अपनी फ़ीस पे करनी है। फिर भी कोई सवाल है आपका, मैम लास्ट में intake के बारे में ज़रूर बताइएगा, अभी कब स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, किस intake के लिए?
हाँ, अभी अक्टूबर intake है, उसके बाद जैन फेब intake है, आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। बहुत नियर है, तब तक आपका डॉक्यूमेंट प्रिपरेशन में टाइम निकल जाएगा, तो आप इमीडिएट अप्लाई कर सकते हैं।
जी। जी। जी।
अगर आप अक्टूबर intake सॉरी जैन intake को मिस करेंगे तो फिर मई आ जाएगा, तो बेटर आप जैन में इमीडिएट अप्लाई कर लीजिए। जिनके फंड्स रेडी हैं वो अक्टूबर में भी अप्लाई कर सकते हैं।
जी, ठीक है। कोई डाउट है तो ये नंबर जो डिस्प्ले किया है हमने नेविगेटर्स ओवरसीज़ का, इस पर आप कॉल करके पूरी जानकारी ज़रूर ले सकते हैं और अपने डॉक्यूमेंट्स अगर लेकर आएँ, उसकी असेसमेंट करवाएं तो बहुत ही अच्छा रहता है, आपको कई सारी ऑप्शंस पता चलती हैं। तो मैम की गाइडेंस के लिए आप ज़रूर इस नंबर पर चाहे कॉल करें, चाहे कि विज़िट करें ऑफिस में, ताकि सही दिशा में आगे बढ़ते हुए आप अपना वीज़ा हासिल कर सकें। बहुत बहुत थैंक्स मैम, आपने न्यूजीलैंड के बारे में काफ़ी अच्छे पॉइंट स्टूडेंट्स के साथ आज इस वीडियो के जरिए शेयर किए हैं। आगे भी हम स्टूडेंट्स के लिए इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you.